हज़ारों रुपए बचाओ और घर के लाइट बोर्ड को ही इन्वर्टर बनाओ। इससे आपके इन्वर्टर के पैसे बचने वाले हैं और आप इसे कुछ भी जला सकते हो घर के अंदर। और इसके अंदर हमने ऑटोमेटिक का ऑन ऑफ़ का सिस्टम भी दिया गया है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और अपने पैसे ज़रूर बचाना। तो भाइयों, सबसे पहले लेने वाला हूँ यहाँ पर मैं लाइट बोर्ड। और भाइयों, लाइट बोर्ड मैं यहाँ पर नए इसलिए ले रहा हूँ ताकि मैं आपको वीडियो में अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर सकूँ। आप जो अपना पुराना वाला लाइट बोर्ड लगा होगा ना दीवार पर, उस पर यूज़ कर सकते हो। या अगर आप इस टाइप का प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो तो नया वाला का भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से बन जाएगा यहाँ पर। तो ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा। अब यहाँ पर लेना होगा बल्ब होल्डर, और ये जो आपको मार्केट में बीस रुपए, तीस रुपए में ईजिली अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। और कुछ वायर भी लेना होगा हमें ताकि इसकी वायरिंग हम कर सके। सबसे पहले इन वायर को हम छील लेंगे और यहाँ पर हमारे जो स्क्रू ड्राइवर के द्वारा इसको अच्छे से टाइट कस देंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि जो वायर है उनको लूज नहीं रखना है, अच्छे से टाइट करना है, वरना शॉर्ट सर्किट हो सकता है। फाइनली गाइस, अब यहाँ पर हमारे इस बल्ब होल्डर को इस जगह पर लगाना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, वायर को निकालने के लिए होल करेंगे। फाइनली हमारा होल हो चुका है। अब इस वायर को नीचे की साइड में हमें निकालना होगा और यहाँ पर इस होल्डर को लगाना होगा। इसके दो तरीके हैं, या तो आप स्क्रू का यूज कर सकते हो या फिर सुपर ग्लू से चिपका सकते हो। मैं सुपर ग्लू लगाऊँगा इसलिए इसके अंदर ताकि अच्छे से फिनिशिंग दिखे हमें। फाइनली यहाँ पर देख सकते हो मैंने अच्छी तरीके से चिपका दिया और ये काफी मजबूती से लग जाता है सुपर ग्लू के द्वारा। अब यहाँ पर मैं फाइव पिन सॉकेट लेने वाला हूँ और यहाँ पर मैं दो सॉकेट यूज करूंगा ताकि हम दो जो है आउटपुट के अंदर यहाँ पर 220 वोल्ट ले सकें। और यहाँ पर ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर स्विचेस का यूज करूंगा, एक लाइट बल्ब के लिए और दो जो हमारे सॉकेट के लिए यहाँ पर यूज कर रहा हूँ। अब भाई यहाँ पर हमें क्या करना होगा, इन सारे सॉकेट को और यहाँ पर स्विचेस को लगाना होगा। तो सबसे पहले हम मार्किंग करेंगे और मार्किंग करने के बाद यहाँ पर कटिंग कर लेंगे इसकी। तो फाइनली गाइस यहाँ पर कटिंग हमारे अच्छे से हो चुकी है। अब यहाँ पर सॉकेट और स्विचेस जो है इनको अच्छी तरीके से फिट कर देंगे यहाँ पर। और इनके भी दो तरीके, या तो आप स्क्रू का यूज कीजिए या फिर सुपर ग्लू का यूज कीजिए। प्लास्टिक का अगर बोर्ड है तो आप सुपर ग्लू का भी यूज कर सकते हो, अगर वुडन का है तो वहां पर सुपर ग्लू अच्छे से काम नहीं करेगी। अब यहाँ पर इन सभी का कनेक्शन करना होगा। तो यहाँ पर कनेक्शन जो है काफी सिंपल सा है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप मत करना वरना कनेक्शन समझ में नहीं आएगा। अब यहाँ पर जितने भी हमारे स्विचेस है इनके नीचे वाले जो पॉइंट है उन सभी को हम यहाँ पर कॉमन कर देंगे, मतलब यहाँ पर आपस में एक ही वायर से यहाँ पर कनेक्शन कर देंगे, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। और एक्स्ट्रा वायर को यहाँ पर मैं कट करके निकाल दूंगा। अब यहाँ पर देख सकते हो, अब हमें यहाँ पर सॉकेट का कनेक्शन करना होगा इन स्विचेस से। तो यहाँ पर सॉकेट के नीचे की साइड में दो पॉइंट देखेंगे, उनमें से एक वायर लगाना होगा अंदर की साइड में और एक को जो है यहाँ पर स्विचेस के अंदर लगाना होगा इस टाइप से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो एक यहाँ पर हमारा फाइव पिन सॉकेट का और स्विच का कनेक्शन हो चुका है। अब दूसरे का भी इसी टाइप से हम कनेक्शन कर देंगे। फाइनली गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों का मैंने इस टाइप से कनेक्शन हो चुका है। और यहाँ से जो हमारा फेज सप्लाई जाएगा जो कि स्विच के द्वारा आप कट ऑफ कर सकते हैं। अब यहाँ पर चाहिए हमें न्यूट्रल के लिए कनेक्शन।
तो न्यूट्रल का कनेक्शन हम इन दोनों के अंदर आपस में शॉर्ट करेंगे, जिसे हमने स्विचेस के अंदर किया है, और उसी वायर को हम यहाँ पर ले जाके हमारे जो बल्ब होल्डर है उसके अंदर भी दे देंगे। तो यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा वायर ले रहा हूँ ताकि हमारा जो बल्ब होल्डर है उसके अंदर से वायर निकला हुआ उसके अंदर एंट लगाकर लगा सकता हूँ। और यहाँ पर जो हमारा फाइव पिन सॉकेट जो है उसका एक जो न्यूट्रल वाला जो पॉइंट छूटा हुआ है वहाँ पर इसको इस टाइप से लगा देंगे। अब इसी वायर के बीच में मैं एक कट लगाऊँगा और यहाँ पर देख सकते हो जो दूसरा वाला फाइव पिन सॉकेट है उसके अंदर से घुसाकर निकाल दूँगा और इसको अच्छी तरीके से स्क्रू के द्वारा टाइट कर देंगे हम। फाइनली गाइस यहाँ पर हमारा जो एक्स्ट्रा वायर जो निकला हुआ था उसको हम कट कर लेंगे और यहाँ पर देख सकते हो जो बल्ब होल्डर का जो वायर था उसको फेस देने के लिए यहाँ पर हम स्विच का द्वारा इसका कनेक्शन कर देंगे। फाइनली इसका कनेक्शन पूरा हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो स्विचेस के नीचे जो हमने शॉर्ट किया है यहाँ पर हमें फेस इनपुट देना है और जो रेड कलर का हमने बाहर की साइड में वायर निकाला है वहाँ पर हमें न्यूट्रल इनपुट देना है। तो ये हमारा इनपुट का कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पर हमें बनाना होगा इसको इन्वर्टर। इन्वर्टर के लिए यहाँ पर 200 वाट का इन्वर्टर पीसीबी यूज़ कर रहा हूँ मैं। ये आपको लोकल मार्केट में 200 का मिलेगा और ऑनलाइन ये तीन सौ रुपये का मिलेगा। इसका कनेक्शन काफ़ी सिंपल सा है। यहाँ पर देख सकते हो मोटे कलर के जो मोटे वायर जो दिख रहे हैं आपको, ये हमारे बैटरी का इनपुट है और जो पतले वायर है यहाँ पर ये आउटपुट 220 वोल्ट देने वाले हैं। लेकिन इसका एक प्रॉब्लम है कि ये जो है ऑटोमेटिक नहीं है, इसे ऑटोमेटिक बनाना होगा। इसलिए मैं यहाँ पर बारह वोल्ट का एक रिले यूज़ करूँगा और ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर। यहाँ पर इस पीसीबी के ऊपर इसको इस टाइप से चिपका देंगे और जो ब्लैक कलर का वायर दिख रहा है आपको, इसको यहाँ पर इस टाइप से रखेंगे और इसका साइज अच्छे से नाप लेंगे और कट लगा देंगे। भाई आप वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना वरना आपको कनेक्शन समझ में नहीं आएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा रिले है इसके ऊपर की साइड में जो दो पिन दी गई है उसमें राइट साइड में इसको हम सोल्डरिंग कर देंगे, जो कि नॉर्मली क्लोज वाला हमारा कनेक्शन है। यहाँ पर इस टाइप से आपको कनेक्शन करना है इसके अंदर। अब यहाँ पर हम जो है दो वायर लेंगे, एक मैंने ब्लू कलर का लिया है और एक यहाँ पिंक कलर का लिया है। ब्लू कलर का नेगेटिव है और जो पिंक कलर का वो पॉजिटिव है। हमारा यहाँ पर इनपुट बैटरी चार्जिंग के लिए कनेक्शन दे रहे हैं हम। और यहाँ पर नीचे की साइड में आपको तीन पिन दिखेगी राइट साइड में और बीच में, दोनों का हमें शॉर्ट करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा लेफ्ट साइड में जो वायर है वहाँ पर हमें पॉजिटिव इनपुट देना है। और यहाँ पर नीचे की साइड में जो राइट साइड में वहाँ पर एक ब्लैक कलर का हम वायर कनेक्ट करेंगे इसके अंदर। अब यहाँ पर एक डायोड लेंगे हम ताकि हमारे जो चार्जिंग पॉइंट है वहाँ पर हमारे रिवर्स करंट ना जा सके। तो यहाँ पर डायोड का जो नेगेटिव पॉइंट है हमने पॉजिटिव में लगा दिया है, जो हमारा चार्जिंग सॉकेट है वहाँ पर, और जो हमारा पॉजिटिव टर्मिनल है वो बैटरी के यहाँ पर कनेक्शन में लगा देंगे। ये देख सकते हो इसका कनेक्शन काफ़ी सिंपल सा है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बाद में आपको देखने में काफ़ी अच्छा काम आ जाएगा। ये देख सकते हो काफ़ी सिंपल सा कनेक्शन है। अब यहाँ पर देख सकते हो जो आउटपुट है यहाँ पर वायर काफ़ी ज़्यादा छोटे थे, तो यहाँ पर मैंने येलो कलर के दो बड़े वायर लगा दिए हैं। और यहाँ पर जो देख सकते हो पतले वायर जो वायर है वो चार्जिंग में लगेंगे हमारे, और जो बैटरी का कनेक्शन है यहाँ पर मोटे वायर से दिए गए हैं।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो मैं रिवर्सिबल टेप का यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर क्या करेंगे, हमारा जो बोर्ड है लाइट बोर्ड, उसके अंदर इसको लगा देंगे। तो ये काफ़ी सिंपल सा हमारा इसके अंदर फिट हो जाएगा क्योंकि काफ़ी छोटी साइज़ का ये बोर्ड है। और फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो येलो कलर के जो वायर है ये हमारे आउटपुट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा फ़ेज़ और न्यूट्रल के जो दो वायर थे, तो यहाँ पर हम इसका कनेक्शन कर देंगे। जो हमारा जो न्यूट्रल का वायर है उसको यहाँ पर इस टाइप से कनेक्शन कर देंगे। और भाई ये एसी करंट होता है तो इसके अंदर क्या होता है कि प्लस माइनस नहीं होता है, आप कोई सा भी लगा सकते हो कहीं भी। तो यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा जो फेज़ वाला हमने छोड़ा था वायर, वहाँ पर एक वायर को हमने कनेक्ट कर दिया इस टाइप से और टेपिंग से कवर कर दिया है ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो सके। और यहाँ पर देख सकते हो स्विच वाला जो नीचे हमने शॉर्ट किए थे उसके अंदर एक वायर को हम लगा देंगे, जो हमारा जो है इसके अंदर फेज़ का कनेक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखते हो हमारा जो आउटपुट है वो सारा सारा हमारे बोर्ड के इनपुट में चला गया है और यहाँ पर अब हम बैटरी का कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर जो मोटे वाले जो वायर है उनके अंदर बैटरी लगानी होगी, लेकिन भाई हम यहाँ पर जो है इस टाइप की यूपीएस की बैटरी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी बड़ी साइज़ की बैटरी हमारे बोर्ड के अंदर नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैं सिक्स वोल्ट की दो बैटरी का यहाँ पर यूज़ करूँगा और उनको सीरीज में करके बारह वोल्ट में कन्वर्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो भाई ये जो हमारा तराजू होता है ना इलेक्ट्रिक कांटा, उसके अंदर लगती है सिक्स वोल्ट की बैटरी और ये जो है काफ़ी पतली होती है, यहाँ पर देख सकते हो ये हमारे बोर्ड के अंदर काफ़ी अच्छे से फिट हो सकती है। तो यहाँ पर आप देखते हो मैं इसको इस टाइप से लगाऊंगा, लेकिन एक प्रॉब्लम और हो चुकी है, ये जो बोर्ड है काफ़ी ज़्यादा पतला है तो इसके अंदर नहीं आने वाली। तो यहाँ पर मैंने एक जुगाड़ लगाया भाइयों कि यहाँ पर मैं दो बोर्ड लूँगा, दो बोर्ड के पीछे के ढक्कन लूँगा और यहाँ पर इन दोनों को आपस में मिलाएंगे इस टाइप से। तो ये जो है थोड़ा सा मोटा हो जाएगा यहाँ पर और बैटरी हमारे अच्छे से इसके अंदर फिट हो सकती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक बोर्ड जो है उसको ऊपर से कट कर देंगे। तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको इस टाइप से कट कर दिया है और यहाँ पर इसको इस टाइप से हम लगा देंगे हमारे जो लाइट बोर्ड बनाया हमने उसके ऊपर की साइड में। तो यहाँ पर ये इस टाइप से फिट हो जाएगा उल्टा करके और इसको सुपर ग्लू से चिपका देंगे अब अच्छी तरीके से। तो भाई हमने यहाँ पर क्या करा है, बस हमने नॉर्मली हमारा जो बोर्ड है उसकी मोटाई बढ़ाई है। अब यहाँ पर हम बारह वोल्ट के फीमेल जो है कनेक्टर लेंगे यहाँ पर दो, हमारे एक तो चार्जिंग पॉइंट के लिए होगा और एक यहाँ पर जो हम फैन लगेंगे ना उस फैन को आउटपुट देने के लिए रहेगा। तो फाइनली गाइस यहाँ पर मैं ड्रिल से होल कर रहा था इन दोनों कनेक्टर के लिए, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो जल्दबाजी में मेरे हाथ में लग चुकी है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप काम करो तो थोड़ा सेफ्टी से काम करो, क्योंकि यहाँ पर मेरा क्या है कि वीडियो भी बनाना होता है और काम भी करना पड़ता है, तो थोड़ा बहुत ध्यान इधर उधर चला जाता है। तो आप बिल्कुल ध्यान रखिए और अच्छे से काम करना अपने। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने दो होल कर दिए हैं और दोनों के अंदर यहाँ पर मैं फीमेल जो कनेक्टर उनको लगा दूंगा और यहाँ पर सबसे पहले सुपर ग्लू से चिपकाऊंगा इसको, ताकि अच्छे से चिपक जाए और अपनी जगह से हिले नहीं। अब उसके बाद यहाँ पर ग्लू गन डाल देंगे ताकि यहाँ पर और भी ज़्यादा मजबूती हो जाए, क्योंकि यहाँ पर हम जब पिन को लगाएंगे और खोलेंगे तो यहाँ पर ये ढीले हो सकते हैं बाद में। तो यहाँ पर आप देखते हो ऊपर वाला जो पिन है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो बैटरी चार्जिंग का हमने लगाया था वहाँ पर इन दोनों वायर को कट कर देंगे, जो पिंक और ब्लू कलर का वायर था, और उस जगह पर रेड और जो ब्लैक कलर का आउटपुट दिया गया है यहाँ पर हमारे कनेक्टर के अंदर से, उसको यहाँ पर इस टाइप से शॉर्ट कर देंगे, मतलब यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे।
और दूसरे वाला जो है भाई यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें 12 वोल्ट आउटपुट के लिए ये तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, जो हमारा बैटरी के जो वायर दिए गए हैं मोटे वाले, यहाँ पर ये देख सकते हो दोनों वायर जो है इस पीसीबी के अंदर जहाँ भी सोल्डरिंग हो रहे हैं, वहाँ पर इन दोनों को सोल्डरिंग करना है। काफ़ी सिंपल सा काम है, जहाँ से बैटरी के वायर आ रहे हैं वहाँ पर इन दोनों को सोल्डरिंग करना है बारह वोल्ट के लिए। अब इसको ऑन ऑफ करने के लिए हम एक छोटा सा स्विच लगाएंगे, ताकि अगर हम घर के अंदर नहीं है और अगर आप चाहते हो कि हमारी बैटरी डिस्चार्ज ना हो तो इसको बंद कर सकते हो, तो ये ऑटोमेटिक चालू बंद नहीं होगा। तो यहाँ पर हमें इसका कनेक्शन करना काफ़ी सिंपल सा है। यहाँ पर देख सकते हो जो बैटरी का रेड कलर का वायर जो था हमारा बैटरी में लगने वाला है, उसको मैंने कट कर दिया है और यहाँ पर जो एक पॉइंट को मैं इस स्विच के एक पॉइंट पे लगा दूंगा और दूसरे वाले को दूसरे वाले पॉइंट पे लगा दूंगा। तो यहाँ पर क्या होगा भाइयों कि रेड जो वायर है इसको यहाँ पर स्विच को बंद करेंगे तो ये ऑटोमेटिक कट ऑफ हो जाएगा यहाँ पर, और इन दोनों वायर को हमें बैटरी में लगाना होगा। तो अब सबसे पहले यहाँ पर बैटरी का हम सीरीज कनेक्शन कर लेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों को रिवर्स टेप के द्वारा आपस में चिपका देते हैं। और भाई आपको वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और आप वीडियो को कहाँ से देख रहे हो, आपका गांव का नाम क्या है, आपकी सिटी का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ताकि आपका गांव का नाम भी रोशन हो सके और मुझे पता लग सके कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देखी जा रही है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने दोनों को सीरीज में कनेक्शन कर दिया है, आपने वीडियो में देख लिया है। और यहाँ पर रिवर्स टेप के द्वारा इन दोनों को इस टाइप से लगा दूंगा मैं और बोर्ड के नीचे की साइड में इसको चिपका दूंगा। फाइनली गाइस ये काफ़ी अच्छे से चिपक जाता है, ये काफ़ी मजबूत से चिपकता है, रिवर्स टेप खुलने वाला नहीं है। अब यहाँ पर जो दोनों वायर जो है इनको इस टाइप से लगा देंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना सबसे पहले स्विच को बंद कर लीजिए, वरना शॉर्ट सर्किट हो आपको झटका लग सकता है बहुत भयंकर तरीके से। अब यहाँ पर इस बोर्ड को हम लगा देंगे अच्छी तरीके से, और यहाँ पर मैं इसके जो किनारे हैं वहाँ पर हल्का हल्का स्विच सुपर ग्लू लगा दूंगा ताकि यहाँ पर इसको चिपका सके। और अगर आपको खोलना होगा तो यहाँ पर हमने हल्का हल्का ही लगाया ताकि ये बाद में खुल भी सकता है। फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हो ये अच्छी तरीके से बन चुका है हमारा, और ये कोई कह नहीं सकता कि इसके अंदर इन्वर्टर हमने पूरा फिट किया है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा छोटी साइज में और लाइट बोर्ड में बनाया हमने यहाँ पर। यहाँ पर देख सकते हो हमने जो है लाइट बोर्ड लगाया, इस लाइट बोर्ड के अंदर हमने एक एलईडी बल्ब लगाया है 220 वोल्ट का। और जैसे हम इसको चालू करेंगे तो ये चालू नहीं होगा अभी, क्योंकि हमने यहाँ पर स्विच को बंद कर रखा है रेड वाले को। अब जैसे हम इसको ऑन करेंगे तो देख सकते हो भाइयों कि इसके अंदर हमने कोई भी पावर सप्लाई नहीं दे रखी है, फिर भी 220 वोल्ट का जो हमारा लाइट बल्ब है उसको चला सकता है आराम से यहाँ पर। और इसके अंदर आप 100 वाट का बल्ब जो है ना दो लगा सकते हो आराम से, 100 वाट के बल्ब। लेकिन भाइयों आप उसमें 100 वाट के बल्ब मत लगाना, क्योंकि वो जो है बैटरी को काफ़ी जल्दी खत्म कर देंगे। आपको यहाँ पर रोशनी चाहिए तो आप यहाँ पर एलईडी बल्ब का यूज़ करना। और यहाँ पर देख सकते हो मोबाइल को भी आप इजीली चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर आप इसके अंदर दो मोबाइल को चार्ज कर सकते हो आराम से। अगर लाइट चली जाती है, आपको इमरजेंसी है तो आप काम कर सकते हो इसके अंदर। आप इसके अंदर सोल्डरिंग आयरन भी चला सकते हो, आप इसके अंदर सब कुछ चला सकते हो। लेकिन भाई आपको ध्यान रखना है कि जो मोटर वाला जो होता है, जिसके अंदर जो ए एम एफ जनरेट होता है, वो जो मोटर होता है आर्मेचर वाली, वो चीज़ें इसके अंदर नहीं चल पाएगी। यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास डी सी फैन है। डी सी फैन जो होता है ना हमारा बारह वोल्ट का, वो आप इसके अंदर ईजिली चला सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो कि हमने बारह वोल्ट डी सी के लिए अलग से एक सॉकेट दिया गया है ताकि बैटरी से हम डायरेक्ट इसको कनेक्शन कर सकें। पर आपको ध्यान रखना है फाइव पिन सॉकेट में मत लगाना बारह वोल्ट को, वरना वो जल जाएगा, वो यहाँ पर 220 वोल्ट निकलता है। यहाँ पर जो हमने साइड में सॉकेट दिया आउटपुट के लिए बारह वोल्ट का, उसमें आप लगा सकते हो और बारह वोल्ट का इस टाइप से फैन लगा सकते हो, जो ये काफ़ी अच्छे से हमारा ठंड में, गर्मी में जो हमें हवा दे सकता है अच्छे से।
तो देख सकते हो भाई कितने अच्छे से काम कर रहा है ये हमारा छोटा सा इन्वर्टर। और यहाँ पर इसको चार्ज करने के लिए यहाँ पर बारह वोल्ट का एडाप्टर का हमें यूज़ करना होगा। यहाँ पर देख सकते हो ये एडाप्टर और ये ऑटोमेटिक ऑन ऑफ़ होता है भाइयों। जैसे लाइट चली जाएगी ऑटोमेटिक यहाँ पर ऑन हो जाएगा। जैसे आप देखे हो यहाँ पर मैंने इसको ऑन कर रखा है भाइयों और यहाँ पर अभी ये ऑफ़ है, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर बारह वोल्ट की सप्लाई दे रखी है, चार्जिंग में लग रहा है। अब जैसे लाइट जाती है, मतलब मैंने पिन खोल दिया तो लाइट चली गई, अभी यहाँ पर इसके अंदर पावर सप्लाई नहीं आ रहा है, तो ये ऑन हो गया ऑटोमेटिक। और जैसे लाइट आएगी, हमने पिन लगाई, जैसे लाइट आएगी इसके अंदर, तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि लाइट जाने के बाद ऑटोमेटिक ये ऑन हो जाएगा, आपको इसको चलाने की जरूरत नहीं है। अगर आपके घर के अंदर बच्चे हैं, कोई छोटा बच्चा है, अगर आप कहीं बाहर जाते हो तो आप फैन भी लगा सकते हो बारह वोल्ट का। जैसे लाइट जाएगी ऑटोमेटिक यहाँ पर ही चालू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा सा जुगाड़ है भाइयों, आप देख सकते हो। अगर आप अपने घर के अंदर बनाना चाहते हो तो काफ़ी सिंपल सा है, काफ़ी अच्छा है, यूनिक आइडिया है, आप बना सकते हो। और ये आपको काफ़ी सस्ता भी पड़ने वाला है भाई, काफ़ी सस्ता सा बन जाएगा जुगाड़ है। आप अपने लाइट बोर्ड के अंदर भी बना सकते हो इसको, पर वहाँ पर बैटरी आपको अलग से रखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर बैटरी की जगह नहीं है तो आप अलग से लगा सकते हो।